दिल्ली MCD, जिसको लेकर पिछले एक महीने से लगातार चर्चाएं चल रही है, खास तौर पर आगामी 6 जनवरी को होने वाले mayor, deputy mayor और उसके अलावा स्टैंडिंग कमेटी के सदस्यों के चुनाव के तौर पर। इससे पहले अगर बात की जाए तो ये खबर चल रही थी कि जो इसमें 10 पार्षद मनोनीत किए जाएंगे उपराज्यपाल वीके सक्सेना की तरफ से, आखिरकार वो नाम कौन होंगे। इसको लेकर अगर दिल्ली की राजनीति की बात की जाए तो चाहे आम आदमी पार्टी हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, सभी जो है अपने तरीके से प्रयास कर रही थी, लेकिन अब आखिरकार इन नामों पर मोहर लग चुकी है। ये 10 नाम जो है सामने आ चुके हैं। इन 10 नामों के बारे में आपको बता दें तो इसमें जो पार्षद मनोनीत किए गए हैं LG की तरफ से, इसमें विनोद कुमार हैं, लक्ष्मण आर्य हैं, मुकेश मान, महेश सिंह तोमर, राजकुमार भाटिया, मोहन गोयल, संजय त्यागी, राजपाल राणा, कमलजीत सिंह और रोहताश कुमार इसमें प्रमुख रूप से शामिल हैं। जब ये नाम सामने आए, ये नाम सामने आने के बाद ये खुलासा हुआ कि इनका जो लिंक है भारतीय जनता पार्टी से है और आम आदमी पार्टी ने इसको लेकर अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। आम आदमी पार्टी की नेता आतिशी मार्लेना की तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और इसमें जो है आरोप लगाए गए हैं LG विनय कुमार सक्सेना पर आरोप लगाए गए हैं कि इनको असंवैधानिक तरीके से जो है इन नामों को जो है मनोनीत किया गया है। लेकिन उसके बाद लगातार लोगों की तरफ से ये सवाल उठाए जा रहे हैं आम आदमी पार्टी पर कि अगर ये असंवैधानिक है, जिसको पिछले छह महीने से लगातार आम आदमी पार्टी चाहे कोई भी स्टेप हो उसको अगर असंवैधानिक बताती है तो उसको लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस तो की जाती है। सोशल मीडिया पर जितने भी तमाम, चाहे ट्विटर हो चाहे फेसबुक हो, हर जगह आकर आम आदमी पार्टी इसका महिमा मंडन करती है। लेकिन अगर ये चीज असंवैधानिक है तो कोर्ट में क्यों नहीं जाती आम आदमी पार्टी? जब भी ऐसा कुछ लीगल हमें देखने को मिलता है तो उसमें अगर भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए या फिर कांग्रेस की बात की जाए तो हमेशा से ऐसी कोई भी जो लीगल चीजें रहती है उसमें हमेशा वो कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन सवाल यहां पर यह उठता है आम आदमी पार्टी से कि अगर आप सवाल उठा रहे हैं, कोई चीज अगर आप असंवैधानिक उसको बता रहे हैं, आपका अगर ये कहना है कि ये LG के दायरे से बाहर है, LG ने गलत तरीके से किया है, तो उसको आप कोर्ट में चुनौती दे सकते हैं। कोर्ट के आपके द्वार जो है हमेशा के लिए खुले हुए हैं। लेकिन आम आदमी पार्टी कोर्ट में नहीं जाती है, आकर के जो है लोगों के बीच में ये बात बताने का प्रयास किया जाता है कि देखिए भारतीय जनता पार्टी किस तरह से जो है यहां पर अपनी मनमानी कर रहा है। लेकिन आज तक एक भी आरोप जो बीजेपी पर लगाए गए, चाहे इन पार्षदों को शामिल करने की बात हो, चाहे जो विधायकों को शामिल करने की बात हो, आज तक एक भी आरोप सिद्ध नहीं हो पाया है। आज तक वो टेलीफोन नंबर जो है आम आदमी पार्टी पब्लिक डोमेन में नहीं दे पाई है कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी के कौन से नेता पर वो आरोप लगा रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ उनका कहना है कि बीजेपी के नेता इस तरह की चीजें कर रहे हैं। बहरहाल अगर बात की जाए MCD के mayor पद के चुनाव की, इसमें तो साफ तौर पर यह जाहिर हो चुका है कि ज्यादातर जो बहुमत है वो आम आदमी पार्टी के पास है, क्योंकि 250 जो पार्षद हैं उसमें से 134 जो हैं आम आदमी पार्टी के हैं, 104 बीजेपी के जीत करके आए थे, जिसके बाद एक निर्दलीय विधायक गजेंद्र दलाल ने बीजेपी का दामन थामा था और बीजेपी की संख्या बढ़कर 105 हुई थी। लेकिन इसमें कुल दो वोट पड़ने वाले हैं, जिसमें से जो नौ वोट हैं कांग्रेस पार्टी के वो भी काफ़ी ज़्यादा जो है अहम रोल निभाने वाले हैं, क्योंकि वो नौ वोट अगर नहीं डलते हैं तो इसका फायदा कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को हो सकता है। क्योंकि अगर कांग्रेस पार्टी की बात की जाए, हमेशा से बीजेपी के खिलाफ रही है, तो ऐसा मुश्किल माना जा रहा है कि वो बीजेपी को वोट देंगे। उसके अलावा अगर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी के साथ भी अभी उनकी नेक टू नेक फाइट चल रही है, क्योंकि जो कांग्रेस पार्टी का वोट है वही वोट काट करके आम आदमी पार्टी आगे बढ़ रही है। आम आदमी पार्टी ने जितने भी चुनाव हुए उसमें हर जगह से यही जो है स्टडी देखने को मिल रही है, हर जगह से यही स्टैटिस्टिक्स सामने आ रहे हैं कि बीजेपी के वोट ना तोड़ते हुए आम आदमी पार्टी कांग्रेस का वोट जो है वो कैप्चर कर रही है। तो ऐसा माना जा रहा है कि कांग्रेस जो है इसमें पीछे हट सकती है, वोट नहीं डाल सकती है। उसके अलावा दो निर्दलीय पार्षद, उनका भी वोट अहम है। लेकिन यहां पर सवाल यह भी उठता है, ढाई सौ और बाईस वोट जो डलने वाले हैं, जिसमें सात जो हैं लोकसभा के सांसद हैं, वो सातों भारतीय जनता पार्टी के हैं, तो उनका वोट यकीनन बीजेपी की कैंडिडेट रेखा गुप्ता को जाएगा। वहीं तीन राज्यसभा सांसद जो आम आदमी पार्टी से आते हैं, उनका वोट आम आदमी पार्टी की कैंडिडेट Shelly Oberoi को जाएगा। लेकिन उसके अलावा जो चौदह नाम जिनकी बात चल रही है, जिनको जो है मनोनीत किया गया यहां पर स्पीकर की तरफ से, दिल्ली की स्पीकर की तरफ से, उसमें तेरह नाम आम आदमी पार्टी के हैं। तो यहां पर आम आदमी पार्टी को पहले खुद आईने में झांकने की जरूरत है। भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि उनके दस जो है पार्षद मनोनीत होकर के आए हैं, लेकिन यहां पर खुद जब चौदह सदस्यों को चुनने की बारी थी उसमें तेरह आम आदमी पार्टी के चुने जाते हैं। जबकि अगर बात की जाए, बेशक मेजॉरिटी में है यहां पर आम आदमी पार्टी, दिल्ली में सरकार है आम आदमी पार्टी की, लेकिन आठ विधायक भारतीय जनता पार्टी के भी चुन करके आए थे। और यहां पर अगर बात की जाए तो मात्र जो है दो दिन का समय बाकी रह गया है चुनाव में, चाहे mayor पद हो चाहे deputy mayor पद हो। बीजेपी ने पहले मना किया था कि वो जो है चुनाव में नहीं उतरने वाले हैं। उसके बाद उन्होंने देखा कि इस तरह से खाली मैदान नहीं छोड़ा जा सकता आम आदमी पार्टी के लिए। उसके बाद उन्होंने जब सदस्यों को उतारा तो सदस्य उतारने पर भी आम आदमी पार्टी की बौखलाहट देखने को मिली थी। खुद राघव चड्ढा ने इसको लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जो राज्यसभा सांसद हैं आम आदमी पार्टी के, और ये कहा गया था कि क्यों अब भारतीय जनता पार्टी मैदान में उतरी है, जबकि लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है। खुद आम आदमी पार्टी बार बार इस बात की कवायद करती आई है कि हम कहीं भी जाकर चुनाव लड़ सकते हैं, लोकतंत्र है देश के अंदर, हम दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जब अपने कैंडिडेट्स को उतारती है, जब रेखा गुप्ता का नाम सामने आता है, उस समय कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की बौखलाहट इसलिए दिखती है क्योंकि आम आदमी पार्टी को पहले ये लग रहा था कि क्या हम जो है ये mayor पद का चुनाव निर्विरोध ही जीत जाएंगे, क्या deputy mayor पद का चुनाव जो है निर्विरोध ही जीत पाएंगे। लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा किस प्रकार से जब नॉमिनेशन फाइल हुआ, जब पहले आम आदमी पार्टी की Shelly Oberoi जो है वो जाकर के अपना नॉमिनेशन फाइल करते हैं, deputy mayor पद के आले मोहम्मद इकबाल जाकर के नॉमिनेशन फाइल करते हैं। उसके बाद बीजेपी भी जो है अपने लिस्ट निकालती है और अपने जो है सदस्यों को नॉमिनेशन के लिए भेजती है।
लेकिन उसके बाद सवाल कहीं ना कहीं ये खड़े होने लगा कि आखिरकार जब आप अपना कैंडिडेट अनाउंस कर चुके हैं, आपने जो है पब्लिक के बीच में बता दिया कि Shelly Oberoi हमारी कैंडिडेट है, उसके बाद आम आदमी पार्टी की ही आशु ठाकुर जाकर के किस प्रकार वहां नॉमिनेशन फाइल करती है। इससे कहीं ना कहीं जो दिल्ली की जनता है उनके बीच में ये सवाल उठा कि क्या आम आदमी पार्टी को अपने ही नेताओं पर भरोसा नहीं है, क्या आम आदमी पार्टी को अपने ही पार्षदों पर भरोसा नहीं है, जो आप पब्लिक डोमेन में नाम एक बार अनाउंस कर चुके हैं उसके बाद जो है दोबारा से आप ही की एक पार्षद जाकर के किस तरह से वहां पर नॉमिनेशन फाइल करती हैं। उसके अलावा अगर बात की जाए तो deputy mayor पद के लिए भी ऐसे ही देखने को मिला, उसमें भी एक और कैंडिडेट जाकर के नॉमिनेशन फाइल करते हैं, जिससे कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की लीडरशिप पर सवाल उठे कि क्यों दो दो कैंडिडेट्स को जो है वहां पर जो है नॉमिनेशन फाइल करने के लिए भेजा गया, क्या आम आदमी पार्टी के बीच में आपस में फूट पड़ गई है। उसके बाद जब भारतीय जनता पार्टी हमलावर हुई तो हमने देखा किस प्रकार से दो सदस्यों का नॉमिनेशन वापस ले लिया जाता है और अभी मैदान में सिर्फ दो दो सदस्य हैं, एक भारतीय जनता पार्टी से, एक आम आदमी पार्टी से। लेकिन आखिरकार ये जो है किसको चुना जाएगा ये तो छह तारीख को पता लगेगा। लेकिन इसके बीच अगर स्टैंडिंग कमेटी की बात की जाए जिसके लिए इन दस पार्षदों को मनोनीत किया गया है LG की तरफ से, इसमें सबसे बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर देखने वाली जो है चीज ये है, आम आदमी पार्टी जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए कर रही है, उनकी बौखलाहट इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि mayor से ज्यादा पावर अगर किसी के पास रहेगी तो वो रहेगी स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन के पास, जिसमें जो है 18 सदस्य रहने वाले हैं। उन 18 सदस्यों में से 6 सदस्यों का चुनाव भी mayor deputy mayor पद के साथ होने वाला है 6 जनवरी को, जिसमें ये माना जा रहा है कि तीन, क्योंकि जो उसमें आंकड़ा निकल करके आ रहा है, जो उसमें वोट्स चाहिए, उसमें अगर सभी जो चुन करके आए हैं अगर क्रॉस वोटिंग नहीं करते हैं, उस हिसाब से तीन जो है तीन सीधे तौर पर जो है कैंडिडेट वो आम आदमी पार्टी के चुने जाएंगे, दो सीधे तौर पर बीजेपी के चुने जाएंगे। जो फाइट है वो छठवें नंबर के लिए होगी, जिसके लिए दो प्रत्याशी मैदान में हैं। वो देखना होगा कि वो छठवें नंबर के लिए आखिरकार कौन सा चेहरा जो है सामने आता है। और अगर स्टैंडिंग कमेटी की बात की जाए तो हर जोन से चुन करके इसमें लोग आने वाले हैं और जो ये पार्षद मनोनीत किए गए हैं इनका उन जोन्स में जो है अहम रोल रहने वाला है। हालांकि mayor deputy mayor पद के लिए वोट नहीं डालेंगे। सबसे बड़ी बात, जिस mayor पद के लिए आम आदमी पार्टी को खतरा लग रहा है, इन 10 पार्षदों का, मनोनीत पार्षदों का उसमें वोटिंग राइट ही नहीं है, ये उसमें वोट ही नहीं डालने वाले क्योंकि ये मनोनीत किए गए हैं LG की तरफ से। तो पहले आम आदमी पार्टी को यह समझना होगा कि आखिरकार उसमें वोट कौन डालने वाला है, कौन नहीं डालने वाला है। उसके बाद अगर बात की जाए तो जो अलग अलग बारह जोन बनाए गए हैं, जो बारह जोन से सदस्य चुने चुन करके आने वाले हैं, जो छह इसमें से चुनाव होने वाले हैं और अठारह का जो आंकड़ा है स्टैंडिंग कमेटी से, उसमें बारह जो है चुन करके आएंगे। वहां पर खतरा सबसे बड़ा आम आदमी पार्टी के लिए इस समय ये है कि कुछ जोन से आम आदमी पार्टी जो है क्लियर मेजोरिटी लेकर के जो है आगे आ जाएगी, कुछ जोन से जो है भारतीय जनता पार्टी क्लियर मेजोरिटी लेकर आगे आ जाएगी। लेकिन जहां पर दाव पेच फंसा हुआ है फिफ्टी फिफ्टी का या फिर एकदम नेक टू नेक फाइट है, वहां पर ये जो दस पार्षद मनोनीत किए गए हैं ये आंकड़ा जो है आम आदमी पार्टी का बिगाड़ सकते हैं, क्योंकि mayor पद बेशक अगर आम आदमी पार्टी जीत भी जाती है उसको लेकर भी इस समय संकट चल रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की अगर बात की जाए तो उनकी रणनीति चल रही है, जोड़ तोड़ की जो रणनीति हमेशा अपनाई जाती है कि किस तरह से कुछ जो पार्षद हैं अपोजिशन पार्टी के, उनको जो है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में लेकर, उनको जो है अपने कॉन्फिडेंस में लेकर जो है बीजेपी के लिए वो वोट डलवा सकते हैं। हमने इसको लेकर खुद दिल्ली के चीफ स्पोक्स पर्सन अभय वर्मा से बात की थी। हमने कहा था कि क्या उनको अपने साथ लाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है कि बीजेपी तो पैसे देकर हमारे पार्षद खरीदना चाहती है। उसको लेकर के साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी दिल्ली प्रदेश का स्टैंड था कि अगर वहां पर जाकर सीक्रेट बैलेट में कोई किसी को अगर बीजेपी का अगर सदस्य पसंद आता है, अगर किसी को रेखा गुप्ता जो पहले से पार्षद रही हैं, एक लंबा अनुभव रहा है उनको इस MCD के अंदर, अगर कोई उनके नाम पर अगर जो है स्टैंप करके आता है तो उसका सीधे सीधे आरोप हम पर लगा दिया जाता है कि हम तो लोगों को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। आज तक एक भी प्रमाण जो है पेश नहीं किया गया पब्लिक डोमेन में। बहरहाल अब mayor कौन बनाया जाएगा, deputy mayor कौन बनाया जाएगा, स्टैंडिंग कमेटी का क्या समीकरण रहेगा, ये तो 6 तारीख को ही पता लगेगा। लेकिन इस समय जो है आम आदमी पार्टी की बुखलाहट mayor चुनाव से पहले खास तौर पर देखने को मिल रही है। तो क्या इंट्यूशंस आम आदमी पार्टी के पास आ रही हैं कि उनके कुछ पार्षद जो है क्रॉस वोटिंग कर सकते हैं? क्या ऐसा 6 तारीख को देखने को मिल सकता है? क्योंकि इसको लेकर के बीजेपी जो है अपने पुराने अनु, अनुभवी लोगों के साथ जो है अपनी रणनीति पर काम कर रहा है। लेकिन अगर अभी बहुमत के हिसाब से चलें तो ऐसा लग रहा है कि आम आदमी पार्टी बना सकती है अगर क्रॉस वोटिंग नहीं हुई तो। सबसे बड़ा मेजर फैक्टर है क्रॉस वोटिंग, क्योंकि इसके अंदर जो है अगर आम आदमी पार्टी का कोई सदस्य जो है बीजेपी को वोट देता भी है तो इसमें उसको जो है बर्खास्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके अंदर एंटी डिफ्लेक्शन लॉ कभी भी MCD के अंदर काम ही नहीं करता। इसका सबसे बड़ा जो है बीजेपी इस चीज़ का जो है फायदा ले सकती है कि एंटी डिफ्लेक्शन लॉ काम नहीं करेगा, यानी कि आपको पार्टी आप पर कोई भी किसी भी तरह का एक्शन नहीं ले सकती। उसी को लेकर जो है बीजेपी की तरफ से रणनीति बनाई जा रही है और आम आदमी पार्टी जो है वो अपनी रणनीति पर काम कर रही है। अपने जितने पार्षद चुन करके आए हैं वो कोशिश कर रही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पार्षद जो है आकर के mayor और deputy mayor पद के लिए वोट डाले। लेकिन अगर स्टैंडिंग कमेटी की बात की जाए जिसके पास ज्यादा पावर है, स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन के पास ज्यादा पावर बनेगी जो mayor बनने वाले हैं उनसे, तो क्या आम आदमी पार्टी को लग रहा है कि स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन की कुर्सी आम आदमी पार्टी के हाथ से जा रही है, जिससे अगर दिल्ली की राजनीति की बात की जाए तो दोनों भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी जो MCD की बात की जाए तो उसमें आमने सामने दिखाई देंगी। खैर क्या इसका परिणाम रहेगा वो तो 6 जनवरी को ही पता लगेगा, लेकिन इस वक्त ये मुकाबला बेहद दिलचस्प होता जा रहा है। जिस हिसाब से दिल्ली MCD की अगर बात की जाए तो इसमें आम आदमी पार्टी बड़े बड़े आरोप लगा रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अपनी रणनीति पर काम कर रही है कि किस तरह से पहले अपने आप को बैकफुट पर देख रहे थे, पहले ऐसे बीजेपी को लग रहा था कि हमारा तो कोई चुन करके नहीं आएगा, लेकिन फिर फैसला लिया जाता है कि हम चुनाव में उतरेंगे, चुनाव में लड़ेंगे, अगर हार होगी तो हार को भी मंजूर करेंगे, लेकिन मैदान को खाली नहीं छोड़ेंगे। अब रिजल्ट क्या होगा वो आने वाली छह जनवरी को ही पता लगेगा। और इसको अपडेट को लेकर आपके मन में जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े जो भी तमाम अपडेट हैं उससे बने रहिए हमारे साथ।